हेलो दोस्तों, Navratri के समय आपका period Ho jaaye तो आप kaise karen आपका व्रत और पूजन kaise karen, इसकी जानकारी आज इस वीडियो में मैं देने वाली हूँ। आप अंत तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन, सारी जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, आपका जो Navratri से पहले आपका तीसरा या चौथा दिन है तो आप छठवां दिन से पूजा कर सकते हैं, पर एक दो दिन का जो पूजा है आपको किसी और से करवाना पड़ेगा। घर में कोई है तो कोई ठीक है, आपके हस्बैंड कर रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो आपको कोई आचार्य पंडित से बुलाकर कलश स्थापना आदि करवा कर पूजा करवा सकते हैं और छठवां दिन से आप पूजा कर सकते हैं। और दूसरी बात है, आपको बीच में यदि period का समय है तो आप उस समय आप किसी और को पहले से ही बोल के रखें कि मेरा जो period का समय है आपको पूजा करना है, तो कोई है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो अब उस जगह में क्या करें, आप जो पूजन और व्रत नहीं करें, क्योंकि आपका पूजन करने वाला दोनों समय पूजन करने वाला कोई नहीं होगा। माता का व्रत बिठा लेंगे और आप पूजा करने वाला कोई नहीं होगा तो वो उसमें दोष लगता है। तो आप उस स्थिति में व्रत नहीं बिठाएं। पहले से ये विचार कर लें कि मेरा जो period का टाइम रहेगा उस समय कोई पूजा करने वाला नहीं रहेगा तो मैं क्या करूं। और तीसरी बात है, कंजक जिमाने का या कन्या जिमाने का जो अष्टमी तिथि में आपका period Ho jaaye तो आप क्या करें। तो देखिए, आप पूजा तो किसी और से करवा सकते हैं और माता का पूजा करवा कर और पहल, पहले से मार्केट से मंगवा कर रख लें मिठाई फल आदि, जो भी जो कन्या भोजन के लिए जो आप देते हैं उसकी जगह आप सूखे चीज़ दे सकते हैं। सूखे चीज़ों का पूड़िया बना कर रख लें, उनकी दक्षिणा, उनके गिफ्ट, सारी चीज़ों का, चॉकलेट आदि सारी चीज़ों का एक जगह इकट्ठा करके नौ पूड़िया बनवा सकते हैं और उनको दे सकते हैं। हाँ, आपका जो तीसरा चौथा दिन है तो आप पूड़िया बना सकते हैं, उसमें कोई दोष नहीं लगेगा। चौथा दिन में आप खुद भी उसमें जो भर सकते हैं। पूड़िया बनाकर रख लें, नौ पूड़िया, और क्या करें आप वो कन्या लोगों को पकड़ाकर उनको मतलब नमन कर सकते हैं। तो ये हो गई एक बात है। पर आपका दूसरा तीसरा दिन है तो आप वो पूड़िया नहीं बना सकते हैं, क्योंकि वो कन्या जो है माता का जो रूप होगा और आप जो प्रसाद के रूप में उनको देंगे तो दूसरा या तीसरा दिन में आप मत छुएं। हाँ, चौथा पांचवा दिन में आप छू सकते हैं, आप वो सब पूड़ियाँ बना सकते हैं। तो इस तरह से आप period के दिनों में अपना Navratri vrat पूजन कर सकते हैं। व्रत करने का कोई डर नहीं है। जैसे Navratri का जो पीरियड में आप यदि व्रत शुरू कर दिए हैं तो व्रत को बीच में मत छोड़िए। व्रत करने का कोई डर नहीं है, पर रसोई घर में आप भोजन नहीं बना सकते हैं। वो भोजन ना तो खुद खाएँ, ना किसी को और को खिलाएँ। हाँ, कोई और से भोजन बनवा कर खा सकते हैं, पर पूजन का पूरा नौ दिन तक विधि से होना चाहिए। तो उस, उसके लिए आपको किसी और को बुला कर करवाना पड़ेगा और व्रत को बीच में मत छोड़िए। और कोई नहीं है पूजन करने वाला तो आप नवरात्रि उस स्थिति में नहीं करें, अगले बार कर सकते हैं। और नवरात्रि आप एक बार का जैसे छोड़ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हर बार करते हैं तो हम कैसे छोड़ेंगे, तो ऐसा कोई दोष नहीं लगेगा, तो आप छोड़ सकते हैं उस स्थिति में। तो ये थी कुछ जानकारी। तो फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपको अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए।